हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक स्पेशल CANDLESTICK के बारे में बताने जा रहा हूं। तो सबसे पहले इस CANDLESTICK को आपको आइडेंटिफाई करना और जैसे इस CANDLESTICK को आप आइडेंटिफाई करेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, SELL करना है। यानी मैं वैसे CANDLE के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके बनते ही आपको सेल साइड की तरफ जाना है। तो इस CANDLESTICK को चलिए चार्ट पे चलते हैं और वहां पे इसको हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो हम CANDLESTICK को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, उसके लिए हमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स उसका पता होना चाहिए। चलिए सबसे पहले उससे रिलेटेड कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको तीन कैरेक्टरिस्टिक्स बताने जा रहा हूँ जिसके बेसिस पे आप उस CANDLE को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले नीचे में काफ़ी छोटा सा या फिर शेडो नहीं के बराबर होना चाहिए, यानी नीचे में CANDLE के पास टेल काफ़ी छोटा होना चाहिए या फिर नहीं के बराबर टेल होना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है, जो प्राइस क्लोज होना चाहिए वो CANDLE के वन फोर्थ निचले वाले पोर्शन में क्लोज होना चाहिए। यानी आप CANDLE को चार भाग में डिवाइड कर लो और जो नीचे का लोएस्ट पार्ट होगा, जो नीचे का चौथा पार्ट होगा CANDLE का क्लोजिंग उसी पार्ट में होना चाहिए, तभी हम इसके बेसिस पे आगे ट्रेड पोजीशंस लेंगे, अदरवाइज इसको हम छोड़ देंगे, इसके बेसिस पे कोई ट्रेड सेटअप तैयार नहीं करेंगे। तीसरा पॉइंट क्या होना चाहिए, जो भी अपर शेडो का लेंथ है, यानी ऊपर में जो टेल बना उसका जो भी लेंथ है उसके बॉडी से दो से तीन गुना ज़्यादा होना चाहिए, यानी लेंथ ऑफ द बॉडी से उसका शैडो का जो लेंथ है वो दो से तीन गुना ज़्यादा होना चाहिए और ये शैडो अप साइड में फॉर्म होना चाहिए। ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स आपको ध्यान में रखना है और इसी तीन पॉइंट के बेसिस पे हम CANDLE को आइडेंटिफाई कर लेंगे जिसके बेसिस पे हमें यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना है। तो चलिए अब हम चार्ट पे चलते हैं और इन तीन पॉइंट को सेटिस्फाई करने वाला CANDLE फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं निफ्टी का ही 15 मिनट का चार्ट है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है कि टाइम फ्रेम को लेके, तो इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में ढूंढ सकते हैं, किसी भी टाइम फ्रेम में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसी भी टाइम फ्रेम में इस तरह का CANDLESTICK मिलता है जो हमने तीन पॉइंट बताया उसको सेटिस्फाई करता है, तो उसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद जो CANDLESTICK मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप अलग-अलग नाम से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम नाम पे फोकस नहीं कर रहे, क्योंकि अगर आप नाम आइडेंटिफाई कर भी लोगे फिर भी आपको प्रॉफिट नहीं बनेगा। प्रॉफिट कब बनेगा, जब आप उस CANDLE को सही तरीके से आइडेंटिफाई करोगे, उसके कैरेक्टरिस्टिक को समझोगे और उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करोगे, तभी आपको यहाँ पे प्रॉफिट बनता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे उस CANDLE का जो भी नाम होगा उस पर हम फोकस नहीं करेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ फोकस करेंगे उसके कैरेक्टरिस्टिक्स पे। और CANDLE का जो भी नाम है अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। तो चलिए सबसे पहला CANDLE, यहाँ पे हमें ये CANDLESTICK दिख रहा उसके जैसा, तो इसको हम आइडेंटिफाई करते हैं और देखते हैं कि वो जो तीन पॉइंट है उस तीन पॉइंट को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा। सबसे पहले नीचे में छोटा सा शेडो या फिर टेल होना चाहिए या फिर नहीं के बराबर होना चाहिए। बिल्कुल नीचे में छोटा सा टेल है, जो कि नहीं के बराबर है, यानी ये पहला पॉइंट को अच्छे तरीके से सेटिस्फाई कर लिया। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट ये है कि इसका जो क्लोजिंग होना चाहिए वो CANDLE के फोर्थ सेक्शन में होना चाहिए, यानी लोअर वन फोर्थ वाले सेक्शन में होना चाहिए। तो CANDLE को अगर हम चार पार्ट में डिवाइड करते हैं, वन टू थ्री फोर्थ, तो देख सकते हैं जो निचला फोर्थ पार्ट है उसमें ये क्लोजिंग दे रहा है, यानी दूसरे पॉइंट को भी इसने अच्छे तरीके से सेटिस्फाई कर लिया। अब तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट यहाँ पे मैं क्लीन करके बताता हूँ। अब देखिए बॉडी का साइज एकदम छोटा सा, मतलब बॉडी का साइज सिर्फ इतना सा ही है और जो ऊपर में टेल है उसका साइज इतना ज़्यादा, यानी बॉडी के साइज से दो से तीन गुना ज़्यादा साइज होना चाहिए जो ऊपर में टेल या फिर शेडो बना उसका, और देख सकते हैं दो से तीन गुना ज़्यादा, यानी इसने तीसरे पॉइंट को भी सेटिस्फाई कर लिया। यानी ये वो CANDLE है जिसको देखते ही हमें सेल साइड की तरफ जाना। लेकिन यहाँ पे हमें एक और चीज़ ध्यान रखना है कि ये जो CANDLE फॉर्म होना चाहिए ये कहाँ पे फॉर्म होना चाहिए, रेसिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होना चाहिए। यानी CANDLE को आइडेंटिफाई करने के बाद देखेंगे ये CANDLE का फॉर्मेशन कहाँ पे हुआ है। अगर ये CANDLE का फॉर्मेशन नीचे में कहीं होता है या फिर सपोर्ट लेवल के पास होता है तो भी कोई मतलब नहीं है। तीन पॉइंट सेटिस्फाई होने के बाद हम चौथे पॉइंट पे आएंगे, देखेंगे कि इसका फॉर्मेशन रेजिस्टेंस लेवल के पास हुआ है या नहीं हुआ। अगर इसका फॉर्मेशन रेजिस्टेंस लेवल के पास हुआ है तभी हम इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ जाएंगे, अदरवाइज हम इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन है या नहीं है। तो उसके लिए मैंने पहले से ही ड्रॉइंग करके रख रखा, तो आप देख सकते हैं और आपको कंप्लीट यहाँ पे ड्रॉइंग देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे सबसे पहले हम इस CANDLE को भी सारा कुछ आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अब तीन पॉइंट के बेसिस पे अगर हम इस CANDLE को देखें तो देख सकते हैं ये आपका नीचे में काफी छोटा सा टेल या फिर शेडो बोल सकते हैं, यानी नहीं के बराबर ही यहाँ पे नीचे में टेल या फिर शेडो है। उसके बाद जो क्लोजिंग दिया है वो आपको वन फोर्थ पार्ट में अगर इसको डिवाइड करेंगे तो जो लोअर फोर्थ पार्ट होगा उसमें ये क्लोजिंग दिया, दूसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई हो गया। तीसरा बॉडी का साइज ये रहा और जो टेल है उसका साइज ये रहा, यानी जो बॉडी का साइज है उससे दो से तीन गुना ज़्यादा अपर साइड में टेल या फिर शेडो है, बिल्कुल है, यानी ये भी तीनों कंडीशन यानी तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई कर रहा है। अब चौथा पॉइंट दोनों में यही आ गया कि ये जो दोनों CANDLE फॉर्म होना चाहिए वो रेसिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होना चाहिए। तो देखते हैं कि इस लेवल के आसपास कोई रेजिस्टेंस लेवल है या नहीं है। तो यहाँ पे हम इन दोनों को टॉप को ज्वाइन करते हुए एक लाइन हमने ड्रॉ किया। चलिए हम पीछे चलते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे कोई रेसिस्टेंस लेवल है या नहीं है। अब देख सकते हैं यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। प्राइस एक बार इसको टच किया, वापस से नीचे लौट गया, फिर यहाँ पे दूसरा अटेम्प्ट लिया, फिर नीचे लौट गया, फिर तीसरा अटेम्प्ट लिया, फिर नीचे लौट गया। मतलब ये लेवल एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है, यानी अब चौथा पॉइंट भी यहाँ पे मेरा सेटिस्फाई हो गया है। और जैसे ये चार पॉइंट सेटिस्फाई हुआ है, हम क्या करेंगे, इन दोनों CANDLESTICK के बेसिस पे हम यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। अब यहाँ पे अगर हम सेल साइड की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए होता है, यहाँ पे हमें चाहिए होता है एक परफेक्ट एंट्री पॉइंट उसके बाद हमें चाहिए होता है टारगेट प्राइस और उसके बाद तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट एसएल। ये तीन चीज़ हमें चाहिए होता है। चलिए इस तीन चीज़ को यहाँ पे हम कैसे क्लियर कट आइडेंटिफाई करेंगे ये भी बहुत ज़रूरी है। सिर्फ आप इतना आइडेंटिफाई कर लेने से प्रॉफिट नहीं बनेगा, इसका इंप्लीमेंटेशन भी ज़रूरी है। अगर आप यहाँ तक आइडेंटिफाई कर लेते हो, सही एंट्री पॉइंट फाइंड नहीं करते हो, सही टारगेट और सही स्टॉप लॉस फाइंड नहीं करते हो, फिर भी आपको यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इसलिए यहाँ पे हम सही एंट्री पॉइंट फाइंड करेंगे। अब क्या होगा, जैसे ही ये CANDLE क्लोज देगा, उसके बाद जैसे ही अगला CANDLE ओपन हुआ और इसके लो को ब्रेक करके नीचे आया, हम वेट करेंगे ये जो CANDLE फॉर्म हुआ है उसके लो को ब्रेक करे, और जैसे उसके लो को ब्रेक करेगा वो हमारा क्या बन जाएगा, वो हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट बन जाएगा, यानी वहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। यानी पहला एंट्री पॉइंट का कॉन्सेप्ट क्लियर। जो CANDLE आपका इस तरह का फॉर्मेशन दिया, जो चारों पॉइंट को सेटिस्फाई किया, उसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक होते ही हम एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, जो भी इस CANDLE का हाईएस्ट पॉइंट है ये हमारा काम करेगा एसएल स्टॉप लॉस के रूप में। अब यहाँ पे हम टारगेट प्राइस क्या रखेंगे, अब लोगों को कंफ्यूजन यहाँ पे वही रहता है कि टारगेट प्राइस क्या रखेंगे। अब इसका इस्तेमाल हम क्या कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप इंट्राडे ट्रेडिंग में कर सकते हैं, बीटीएसटी ट्रेडिंग में कर सकते हैं और इवन स्विंग ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको डेट बताने जा रहा हूँ, ये आपका 18 के डेट का है, देख सकते हैं 18 के डेट में यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। और जो हम प्रॉफिट बुक किए हैं देख सकते हैं सेम, सेम डे लगभग 12-1 बजे के करीब यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लिए, यानी यहाँ पे हमें इंट्राडे पे प्रॉफिट मिला। यानी अगर ये CANDLE फॉर्म होता है, अगर आपने अर्ली आइडेंटिफाई कर लिया, यानी फर्स्ट हाफ से पहले आइडेंटिफाई कर लिया, तो इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेड सेटअप भी तैयार कर सकते हो और ये इंट्राडे में भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के देगा। अब हम टारगेट प्राइस के ऊपर बात कर रहे थे, तो टारगेट प्राइस इससे पहले ऊपर आने से पहले जहां जहां भी रुका है वो सब मेरा टारगेट प्राइस बनेगा। देखिए ऊपर जाने से पहले यहाँ पे थोड़ा बहुत वो वेस्ट लेता हुआ दिखा, तो ये मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा। नहीं तो आप स्विंग लो को भी एज अ टारगेट के रूप में काउंट कर सकते हैं। तो पहले का क्लियर हो गया। अब दूसरे का मैं सारा कुछ एक्सप्लेन करके बताता हूँ ताकि यहाँ पे भी आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पे एंट्री पॉइंट क्या होगा, जैसे इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे जाएगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। एंट्री क्लियर। स्टॉप लॉस इस CANDLE का जो भी हाईएस्ट पॉइंट है उसको हम as a stop loss use करेंगे। उसके बाद टारगेट प्राइस क्या होगा, मैंने बताया था ऊपर आने से पहले जहां जहां भी रुका है वो हमारा टारगेट प्राइस हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा बहुत रुका है तो ये मेरा बन जाएगा टी वन टारगेट प्राइस। यहाँ पे दूसरी बार रुका ये मेरा बन जाएगा टी टू। नहीं तो मैंने बोला है कि स्विंग लो को भी आप एज अ टारगेट प्राइस के रूप में ट्वीट कर सकते हैं और ये मेरा फाइनल टारगेट प्राइस हो जाएगा, देख सकते हैं। अब दोनों जगह रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देख सकते हैं। और यहाँ पे एक और चीज़ आप कंसीडर कर सकते हैं जो कि बताने लायक नहीं है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। जब भी आप अपना ट्रेड सेटअप तैयार करते हैं तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में होना चाहिए। यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात कर ले तो देख सकते हैं वन इस टू फोर का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देख सकते हैं, फोर पॉइंट वन वन का मेरे पास रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसको थोड़ा सा वापस से एडजस्ट कर देते हैं।
उसके बाद अगर इस वाले ट्रेड में देखें तो यहाँ पे क्या कुछ हो रहा, यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरा वन इस टू टू है, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इस वाले ट्रेड में एटलीस्ट आपका वन इस टू टू होना चाहिए। वन इस टू वन भी होगा फिर भी हम यहाँ पे नहीं जाएंगे। एटलीस्ट मेरा जितना भी स्टॉप लॉस बनता है उसका दोगुना टारगेट प्राइस होना चाहिए, तभी हम इस ट्रेड के लिए जाएंगे, अदरवाइज इसको हम वहीं पे छोड़ देंगे। तो पांचवा पॉइंट यहाँ पे एक और चीज़ को आप कंसीडर कर सकते हैं जो कि आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, और ये अनटोल्ड पॉइंट है जिसको आपको हर एक जगह कंसीडर करना। ये मैं किसी वीडियो में बताऊं या ना बताऊं, जहां पे भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपको लास्ट में चेक करना ही करना। आपके फेवर में तो जाइए, नहीं है तो आप लास्ट में छोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। वापस से हम बैंक निफ्टी पे आते हैं। बैंक निफ्टी के यहाँ पे हम 30 मिनट के टाइम फ्रेम पे आए थे। मैंने बोला था कि इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। निफ्टी के हमने 15 मिनट के टाइम फ्रेम में लिया है और यहाँ पे 30 मिनट के टाइम फ्रेम में हमें देखने को मिला है, देख सकते हैं वही सेम CANDLESTICK है जिसको बनते ही हम SELL करेंगे, यानी यहाँ पे जो चार पॉइंट है उस चारों पॉइंट को सेटिस्फाई करेंगे। तीन पॉइंट तो देख सकते हैं इजली सेटिस्फाई हो रहा। चौथा पॉइंट मेरा क्या था, रेजिस्टेंस लेवल, देख सकते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल भी फॉर्म हुआ है, यानी चौथे पॉइंट को भी इसने आसानी से सेटिस्फाई कर लिया। अब पांचवा पॉइंट यहाँ पे क्या देखना, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, इस पे आप क्लिक करके चेक कर सकते हो। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देख सकते हो आपका 2.31 के करीब है, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा खासा है, जितना मुझे चाहिए था उतना मिल रहा है, जिसके बेसिस पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब यहाँ पे इसको ब्रेक करते हैं, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे सेल साइड की तरफ। उसके बाद ये मेरा T1 बनेगा, लेकिन T1 काफी छोटा सा, इसलिए इसको हम छोड़ देंगे। अल्टीमेट टारगेट प्राइस यही बनेगा, यानी ये मेरा फाइनल टारगेट प्राइस होगा। देख सकते हैं फाइनल टारगेट प्राइस के लिए गए और टारगेट प्राइस को उसने सेम डे मार्केट क्लोजिंग के टाइम में इसने हिट कर दिया। यानी जो भी यहाँ पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें तीनों का तीनों ट्रेड इंट्राडे में ही टारगेट प्राइस हिट किया, तो इसको आप इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हैं, इसके बेसिस पे वो आपको प्रॉफिट दे सकता है। लेकिन कंडीशन एक ही है, इंट्राडे में अगर आप ट्रेड करेंगे ये जो CANDLE का फॉर्मेशन है वो आपको 12 बजे से पहले फॉर्म होना चाहिए, यानी 12 पीएम से पहले इस CANDLE का फॉर्मेशन हो तब आप जा सकते हैं इंट्राडे में भी। अगर आप 12 बजे के बाद फॉर्मेशन होता है तो फिर अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम बचेगा। यहाँ पे हम और एग्जाम्पल देखते हैं, बैंक निफ्टी का ही एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पे भी 30 मिनट के टाइम फ्रेम में देख रहे हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और यहाँ पे भी ऊपर में अच्छा खासा टेल है, बॉडी साइज काफ़ी छोटा सा और नीचे में टेल या फिर शेडो पार्ट नहीं के बराबर ही है। तो जैसे इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा ये मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा और इसके आसपास ये मेरा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा और ये मेरा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे हम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की अगर हम बात करें तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे मेरा 1.29 है। तो अब यहाँ पे आप क्या जाओगे या नहीं जाओगे, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरा 2 से कम है और मैंने आपको ऑलरेडी बताया था अगर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं रहेगा तो यहाँ पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। सब कुछ सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन पांचवा पॉइंट जो ट्रिपल आर है वो मेरा सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरा सेटिस्फाई नहीं कर रहा, दो नहीं है, दो से कम है, इसलिए इसको हम छोड़ देंगे, इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं करेंगे, चाहे मुझे प्रॉफिट कितना दे दे, हम बाद में पछताएंगे नहीं, हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तभी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। मैं एग्जांपल इसलिए दिया था ताकि आपको छोटे मोटे प्रॉफिट के बारे में नहीं सोचना। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो CANDLE फॉर्म हुआ था इसका जो लेंथ है बहुत ज़्यादा हो गया था और जो टारगेट बन रहा था वो छोटा सा टारगेट बन रहा था, इनफैक्ट इससे नीचे भी गया था, लेकिन जो हमारा टारगेट बनेगा वहीं पे हम टारगेट रखेंगे। जाने को तो बहुत नीचे जा सकता है, लेकिन हम जो सारा कुछ करते आ रहे हैं उसी के बेसिस पे फाइंड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं और ये एग्जाम्पल है आपका इन्फो एज का, ये डेली चार्ट है। मैंने यहाँ पे अलग अलग चार्ट का एग्जाम्पल दिया, 15 मिनट, 30 मिनट, और हम डेली चार्ट का भी एग्जाम्पल देख रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस लेवल के पास से वापस लौट गया है और इसको आप शूटिंग स्टार CANDLESTICK के रूप में भी काउंट कर सकते हैं और पीछे में भी एक दो आपको शूटिंग स्टार CANDLESTICK दिख गया होगा। तो CANDLESTICK का जो भी नाम है उस पर आपको फोकस नहीं करना, सिर्फ इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पे फोकस करना, क्योंकि CANDLE का नाम याद रखने से प्रॉफिट नहीं बनेगा। प्रॉफिट उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझने में और उसको इंप्लीमेंट करने से प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे सारा कुछ सेटिस्फाई कर रहा है, रेजिस्टेंस लेवल के पास भी है। हमें क्या देखना, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। यहाँ पे भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरा 1.5 के करीब ही है, यानी दो से ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो नहीं है। तो क्या हम इसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे? इसको भी हम यहाँ पे छोड़ देंगे। तो कंडीशन को आपको ध्यान में रखना है, जो तीन कंडीशन है वो CANDLESTICK को आइडेंटिफाई करने के लिए। चौथा कंडीशन जो हमें रिवर्सल के साथ प्ले करना है, यानी वहाँ पे हमें टॉप से रिवर्सल दिखना चाहिए। अब इस CANDLESTICK के बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ क्यों जा रहे हैं, क्यों इस CANDLESTICK को देखते ही रेजिस्टेंस लेवल के पास बनते हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स भी समझना बहुत जरूरी है और ये सवाल बहुत कम लोगों के मन में आया होगा, इसलिए मैं यहाँ पे लास्ट में आपको बता रहा हूँ। अगर आप कैरेक्टरिस्टिक्स समझ जाएंगे तो आप ईजिली इसको कहीं भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस आपका ऊपर जाता है और जैसे ही इसके आसपास आता है, इसके ऊपर किसका एरिया बन जाता है, इसके ऊपर आपका सेलर्स का एरिया आ जाता है। मतलब यहाँ पे हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है और इस लेवल के आसपास आते ही क्या होते हैं, जो बायर्स होते हैं वो वीक हो जाते हैं, यानी वो कमजोर हो जाते हैं। और जैसे बायर्स कमजोर होते हैं, स्ट्रेंथ कौन गेन करता है, सेलर्स अपना स्ट्रेंथ गेन करता है और एज अ रिजल्ट प्राइस काफी नीचे जाके क्लोजिंग देता है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, पावर का ट्रांसफर हो रहा है, किससे, बायर्स से सेलर्स में पावर का ट्रांसफर हो रहा है। और जैसे ही सेलर्स के पास पावर आया वो क्या करेगा, मार्केट को नीचे साइड की तरफ ले जाएगा और इसलिए मार्केट आपका यहाँ पे नीचे साइड की तरफ बनता है जब भी इस तरह का CANDLESTICK का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है। इसलिए ये CANDLESTICK का इंपॉर्टेंस कब है, जब ये रेजिस्टेंस लेवल के पास बनेगा तभी इंपॉर्टेंस है। तो उम्मीद करते हैं जो चीज़ मैंने आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश किया है वो आपको समझ में आ गया होगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि इस तरह के और भी हम वीडियो आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।